महाराश के ठाने में शेरी नगर पुलिस स्टेशन ने दो करोड से अधिक की दोडला वेल एमबर ग्रिस जैसे वेल वेमन भी कहा जाता है बरामत किया है वेल वेमन विक्री करने आये दो लोगों को वागले स्टेट में आने की जानकारी मिली थी जिसके बाद पुलिस ने इन दोनों आरोपियों जिनका नाम है मयूर देवी दास मुरे 31 बस और प्रदेप अन्ना मुरे 34 साल को गिरफतार कर लिया है इनके पास से 2 करोड की अधिक से भी ज्यादा कीमत की वेल वेमन बरामत किया गया है वेल मशली के ये उल्टी है जिसकी वजन 2 किलो 49 ग्राम है ये उल्टी परफ्यूम और इत्याजी सामान बनाने के काम आती है मुंबई के पूर्व प्लिस कमिशनर परमवीज सिंग पर अनेक धोखा धड़ी, मनी लॉंडरिंग, जबरन वसूली के मामले मुंबई के विभिन आदालतों में लंबित परमवीज सिंग को ढूड़ने में मुंबई पूलिस लगी हुई है, मगर अभी तक मुंबई पूलिस परमवीज सिंग को ढूड़ने में नाकाम साबित हो रही है वही कोट के आदेशा अमसार परवीज सिंग को भगोड़ा घोसित किया गया है अगर निश्चित समय पर परवीज सिंग ने मुंबई पुलिस के सामने समरपड नहीं किया तो उनकी संपत्ती जब्त कर ली जाएगी वही भिवन्डी में 14 साल की लड़की के साथ 40 साल के एक बेक्त ने घर पहुचाने को कहकर उसे लौच मिल ले जाकर उसके साथ बलादकार किया है पुलिस ने बताया कि घटना भिवन्डी तालुका की है और आरोपी को गिरफतार भी कर लिया गया है पुलित के माता पिता पाल घर में इट के भट्टे पर काम करते हैं जिनके परचित ने लड़की को घरेलु काम के लिए भिवन्डी लाया था और आरोपी ने परचित के घर पहुँच कर लड़की से उनके परिवार के पास ले जाने को कहा और रास्ते में ही उसे एक लोज में ले जाकर उसके साथ रेप किया आरोपी के खिलाफ आईपीसी की धाराओं के साथ योन अपराद भच्चों का संवच्छन पॉसको अधिनियम अनुसूचित जात योम अनुसूचित जनजाती अत्याचार निवारण के तहत मामला दर्ज किया गया है मुंबई के पवई साकी विहार रोट पर हुंड़ई सर्विस सेंटर में गुरुवार को आग लग गई आग बुझानी के लिए पांच डंकल की गाड़िया मौके पर मौझूद रही आग का तांडो साफ देख सकते हैं कि आसमान में काले धुए का गुंबार उठ रहा है पॉट होटल की शुरुवात की है अब मुंबई सेंटर रेलवे स्टेशन पर ये होटल की शुरुवात की गई है जिसमें कम कीमत में रहने खाने की बेवस्था होगी जानकारी के मुताबिक 12 घंटे के लिए 999 रुपे और 24 घंटे के लिए 1,999 रुपे खर्च करने पड़ जा लिए के लिए कुरुपे टुपे खर जानकारी की बेड़, कर अब जानकारी कवे कुरुपे जा रहने की। झाल झाल